साथियों, बीएसपी के एक वोटर ने क्यों कहा कि इस बार हमें अपना वोट खराब नहीं करना है? क्योंकि बीएसपी के वोटर्स बहुत मजबूत होते हैं, मायावती जी का मानना है। लेकिन ऐसा क्यों गांव में देखने को मिला कि उस औरत ने कहा कि हम अपना वोट बर्बाद अब नहीं करेंगे? क्यों नहीं करेंगे, इसके बारे में जानेंगे इस वीडियो में। वो तमाम खबर आज हम जानेंगे जो लगातार वायरल है। सोचिए कि किस तरह से गठबंधन को, यानी जो इंडिया अलायंस बना था, उस गठबंधन में राहुल गांधी को अखिलेश यादव जी कितनी सीट देंगे। पहले ग्यारह सीटों पर मामला तय हुआ था, लेकिन राहुल गांधी अखिलेश यादव से नाराज हो गए थे और अखिलेश यादव भी कुछ नाराजगी जताई थी। लेकिन मामला ये था कि सारे लोग अखिलेश यादव को छोड़कर बीजेपी के पहले में चले गए, तो अखिलेश यादव जी अकेले बच गए, इसीलिए उन्हें मनाना बहुत ज़रूरी पड़ गया। लेकिन आपको बता दें, इस बार बीएसपी के बारे में ब्राह्मण क्या सोचता है, ये बड़ा मुद्दा है। आज की वीडियो हम शुरू करेंगे और जानेंगे सारी खबरें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पराग और आप देख रहे हैं deshi psb vlog। आज की वो तमाम खबरें जो लगातार वायरल है। सोचिए, जब एक गांव में पत्रकार जाते हैं तो किस तरह से बसपा के प्रति षड्यंत्र रचते हैं। बसपा की वो खबरें नहीं दिखाना चाहते जो गांव वाले बताते हैं, वो सारी खबरें वो दिखाते हैं जो बसपा के विरुद्ध होती है। जब एक पत्रकार महोदय गांव में जाकर कहते हैं कि दादी आप किसको वोट देंगी, दादी का जवाब आता है कि मैं बहन जी को वोट दूंगी। तब पत्रकार महोदय का जवाब जाता है कि आप उन्हें ही क्यों वोट दूंगी, तो उन्होंने कहा जो जवाब दिया उसे सुनना चाहिए। उन्होंने कहा कि मैं वोट इसलिए बसपा को दूंगी, बहन जी को दूंगी, क्योंकि आज मैं जो बोल रही हूँ ये बसपा की ही then है। पत्रकार फिर कहता है, क्योंकि पत्रकार की जो चालाकी होती है वो किसी से छुपी नहीं होती है। आज जग जाहिर है कि किस तरह से चंडीगढ़ के मेयर चुनाव में एक पत्रकार अपनी दलाली दे रहा था, जबकि आज सुप्रीम कोर्ट ने बता दिया कि वो गलत था। सोचिए, पत्रकार फिर कहता है कि आप अपना वोट खराब कर देंगी, तो दादी कहती हैं हमको अपना वोट खराब करना अच्छा लगता है, हम खराब कर देंगे, लेकिन हम वोटवा तो देंगे, बीएसपी पर ही देंगे, हमें वोट खराब करना बहुत अच्छा लगता है। पत्रकार कहता है आपको राशन फ्री में मिल रहा है, आपको आ, सम्मान निधि मिल रही हो, तमाम पैसे आपको मिल रहे हैं, फिर आप अपना वोट सही जगह क्यों नहीं दे रही हैं? तो उन्होंने कहा हम मजदूरी करके कमा खा लेंगे, हमारे पास खेत है, हम मजदूरी कर लेंगे, खेत में मेहनत कर लेंगे, लेकिन वोट तो हम बहन जी को ही देंगे। सोचिए, बहन जी तभी कहती हैं कि हमारे जो वोटर हैं, जो हमें वोट देते हैं, उनको हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। हमारा वोटर कभी डिगेगा नहीं, किसी के आगे बिकेगा नहीं, चाहे वो कैसी भी परिस्थिति में क्यों ना रह ले। आप लोग की राय इस पर जानना बहुत ज़रूरी है, क्या ये बात सही उन्होंने कहा था या गलत?
वैसे तो आपको बता दें कि ये सारी वीडियो मैं ट्विटर से लिया करता हूं, जो भी सच्चाई होती है मैं ट्विटर से लेता हूं। वो बड़ी खबर आज हम आपको बताएंगे जो अखिलेश यादव और राहुल गांधी का गठबंधन हुआ था। जब आपको बता दें कांग्रेस और अखिलेश यादव का गठबंधन मध्य प्रदेश, राजस्थान उन तमाम जगहों पर हुआ तो कमलनाथ ने कहा कि कौन है अखिलेश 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 यादव उस समय पर नाराज बहुत हुए थे, लेकिन आज जब यूपी का मामला आया तब यूपी में राहुल गांधी को अखिलेश यादव ने कहा कि आपको मात्र ग्यारह सीटों पर हम आपको चुनाव लड़ाएंगे। सोचिए, देश की सबसे बड़ी पार्टी और दूसरे नंबर की पार्टी कांग्रेस पार्टी है और उसको कहा गया कि हम आपको ग्यारह सीट देंगे। राहुल गांधी नाराज नजर आए, लेकिन फिर राहुल गांधी ने सोचा कि चलो कुछ तो सही आता है। अखिलेश यादव ने मन बढ़ाया, दिल बढ़ाया और सत्रह सीट दिए। कौन कौन से सीट है इस वीडियो में हम आपको समझाएंगे, कहां कहां से कांग्रेस गठबंधन लड़ेगा और कहां से कितनी सीटें उनको मिली है, इस वीडियो में हम आपको पूरी तरह से समझाएंगे। लेकिन आपको एक बहुत ज़रूरी खबर जानना चाहिए कि क्या बीएसपी के बारे में दलित समाज ही सोचता है, मुस्लिम समाज सोचता है, ब्राह्मण क्या सोचते हैं बीएसपी और मायावती के बारे में, ये ज़रूरी खबर है। साथियों, आज वो तमाम खबर है जिसके साथ ये खबर भी सुनना बहुत ज़रूरी है। एक एक खबर हम आपको बताएंगे, एक एक खबर हम आपको सुनाएंगे। अगर पहली खबर की हम बात करें तो किस कितनी सीटें मिली है कांग्रेस को, ये हम आपको बताते हैं। यूपी में सपा द्वारा कांग्रेस को दी गई सीटें रायबरेली, अमेठी, कानपुर, फतेहपुर सीकरी, बांसगांव, सहारनपुर, प्रयागराज, महाराजगंज, बनारस, अमरोहा, झांसी, बुलंदशहर, गाजियाबाद, मथुरा, सीतापुर, बाराबंकी और देवरिया। मध्य प्रदेश की खजुराहो सीट से सपा अपना प्रत्याशी उतारेगी। सोचिए, वो तमाम आज की बड़ी खबर जो लगातार वायरल हो रही थी, उन सभी खबरों पर बहुत ज़रूरी था बातचीत करना। साथियों, हम आपको बताते हैं आखिर ब्राह्मण क्या सोचता है बसपा व मायावती के बारे में, क्योंकि इस खबर को भी जानना बेहद ज़रूरी है। उतना ही ज़रूरी है कि जितना ज़रूरी दलित सोचता है बीएसपी के बारे में, उतना ही ज़रूरी इस खबर को भी जानना है। 2007 से 2012 तक बहुजन समाज पार्टी के कार्यकाल में पुलिस भर्ती को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सराहा गया था। ऐसी निष्पक्ष ईमानदारी भर्ती भारतीय इतिहास में कभी नहीं हुई थी। माननीय आकाश आनंद जी ने इसे ट्वीट करके लिखा है। सोचिए, उन्होंने कहा कि माननीय आकाश आनंद व बहन मायावती जी ने जो भी लिखा वो सत्यता सही लिखा था कि ऐसी भर्ती सिर्फ और सिर्फ बीएसपी के कार्यकाल में हो सकती है कि दो दो लाख भर्तियां बैक टू बैक निकाली जाए और लगातार उसको नियुक्ति पत्र देकर उनको कार्य पर रखा जाए। वो तमाम आज की खबरें, सोचिए, आप कल्पना नहीं कर सकते।
बहन जी की सरकार में दलित, पिछड़े, आदिवासी, जनरल कैटेगरी के सभी लोग खुश थे, लेकिन क्या पता इस बार कौन कौन से लोग वोट करते हैं। बहन जी को तो पूरा विश्वास है अपने सभी वोटरों पर। बहन बहन जी ने कहा यदि ईवीएम हट जाता तो हमें पता चल जाता कि हमारे कितने वोटर्स हैं। इस ईवीएम के चलते हुए कुछ पता नहीं चल पाता है। लेकिन आपको बता दें वामन मेश्राम कड़ी मेहनत कर रहे हैं ईवीएम हटाने के लिए, बहुत अच्छी तरीका से प्रदर्शन कर रहे हैं, सड़कों पर धरना दे रहे हैं ईवीएम को हटाने के लिए। ये बड़ी खबर है। सोचिए, राकेश टिकैत एक बार फिर कह रहे हैं कि दिल्ली कूच करेंगे। सोचिए, कह रहे हैं बड़ा आंदोलन होगा इस बार, और इतना बड़ा आंदोलन होगा कि एक दो महीने के लिए नहीं, जब तक मांग पूरी नहीं होगी तब तक यह आंदोलन जारी रहेगा। वो तमाम खबरें आज मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं जो लगातार वायरल है। टीवी अखबार नहीं दिखाता, क्योंकि टीवी अखबार वो खबरें आपको दिखाता है जो आपके लिए शायद उतना ज़रूरी नहीं होता है। सोचिए, तमाम लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, एक भी मीडिया आपको टीवी पर दिखाती है? अगर दिखाएगी तो आपको खालिस्तानी और तमाम तरीके से नाम दे देगी आपको। तमाम वो स्टूडेंट जो धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, सोचिए तमाम शिक्षक वैकेंसी वाले अड़सठ सौ तमाम लोग थे, वो धरना पर बैठे हुए हैं। ये नहीं दिखाएगी मीडिया, क्योंकि इसे दिखाने से देश की छवि खराब हो जाएगी कि देश में किस तरह की सरकार है। बाकी आप लोग की क्या राय है इस पर जानना बेहद ज़रूरी है। दोस्तों, अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, अपना सुझाव ज़रूर दीजिएगा ताकि हम आगे उस पर कार्य कर सकें। इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही, मिलेंगे एक और खबर एक नए राजनीतिक मुद्दे के साथ। तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।